आप देख रहे हैं Janwani news top 20 sponsored by Shobhit university Meerut.
Shobhit University, empowering nation through education.
नमस्कार, स्वागत है आपका Janwani डिजिटल न्यूज की दुनिया में। मैं हूं आपके साथ अजीत आनंद। आइए नजर डालते हैं दिन भर की खास खबरों पर। विराट कोहली ने दिया दिवाली का तोहफा, भारत ने पाकिस्तान से लिया बदला, चार विकेट से हराया। टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में आज भारत ने पाकिस्तान को सुपर 12 के अपने पहले मुकाबले में चार विकेट से हरा दिया है। विराट कोहली ने भारतीय फैंस को दिवाली का तोहफा दिया है। उन्होंने इस मैच में तिरपन गेंदों में बयासी रन की नाबाद पारी खेली। महिला द्वारा पैर छूने पर गुस्से से तमतमाए मंत्री वी सोमन्ना ने सबके सामने जड़ दिया थप्पड़। कर्नाटक सरकार के मंत्री वी सोमन्ना ने एक महिला को थप्पड़ जड़ दिया। बताया जा रहा है कि भरी सभा में महिला ने मंत्री जी के पैर छू लिए थे, इसलिए मंत्री जी गुस्से से लाल हो गए। हालांकि इसके बाद भी महिला ने अपनी समस्या मंत्री जी को बताई। तीसरी बार चीन के राष्ट्रपति बने शी जिनपिंग, कहा हमने दो चमत्कार किए, दुनिया को चीन की जरूरत। शी जिनपिंग ने चीन के राष्ट्रपति के रूप में एक ऐतिहासिक तीसरा कार्यकाल हासिल कर लिया है। जिनपिंग अब पांच साल के लिए और इस पद पर बने रहेंगे। शी जिनपिंग ने कहा कि दुनिया को चीन की जरूरत है। पंजाब में बीएसएफ का बड़ा फैसला, तस्करों को गोली मारने का आदेश, ड्रोन मार गिराने वाले जवानों को मिलेगा पुरस्कार। पंजाब में इस साल अंतर्राष्ट्रीय सीमा पर 150 से अधिक ड्रोन गतिविधियों को दर्ज किया गया है। इससे निपटने का प्लान भी सीमा सुरक्षा बल ने बना लिया है। पंजाब में अंतर्राष्ट्रीय सीमा पर ड्रोन को मार गिराने पर जवानों को पुरस्कार मिलेगा। वहीं अगर कोई भारतीय तस्कर सीमा पर नशे और हथियारों की खेप उठाता है तो उसे गोली मारने का फैसला लिया गया है। बंगाल में तबाही मचाएगा चक्रवाती तूफान, चेतावनी जारी, 25 को गहरे चक्रवात में बदलने की संभावना। बंगाल की खाड़ी के ऊपर बन रहे गहरे दबाव का क्षेत्र रविवार देर रात यानी 12 घंटे के भीतर चक्रवात में तब्दील हो सकता है, जिससे पश्चिम बंगाल के तटीय इलाकों में भारी बारिश होने और 100 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हवाएं चलने का अनुमान है। इस चक्रवात के 25 अक्टूबर को गहरे चक्रवात में बदल जाने की भी संभावना है। गुजरात और हिमाचल चुनाव में होगी खड़गे की अग्नि परीक्षा, कांग्रेस पार्टी की दलित वोटों पर है पैनी नजर। कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे की ताजपोशी के साथ ही गुजरात और हिमाचल चुनाव सिर पर हैं। यह कांग्रेस अध्यक्ष की अग्नि परीक्षा होगी। दरअसल 2023 में कर्नाटक में भी विधानसभा चुनाव होने हैं। यह खड़गे का गृह राज्य भी है। ऐसे में पार्टी को उम्मीद है कि उनके अध्यक्ष बनने से दलित वोट पर पकड़ बढ़ेगी।
सीएम शिवराज ने कोविड काल में अनाथ हुए बच्चों संग मनाया दीपोत्सव। मुख्यमंत्री ने बच्चों के लिए गाए मोटिवेशनल गीत। मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कोविड काल में अनाथ हुए बच्चों के साथ दीपोत्सव कार्यक्रम मनाया। सीएम ने फूल बरसाकर भांजे भांजियों का स्वागत किया। सीएम शिवराज ने कहा कि मामा का घर मस्ती करने के लिए होता है। सीएम ने बच्चों के लिए मोटिवेशनल गीत भी गाए। टॉपलेस होकर उर्फी जावेद ने दी फैंस को दीपावली की बधाई। सोशल मीडिया पर खूब हो रहा है वायरल। एक्ट्रेस उर्फी जावेद अक्सर मीडिया की सुर्खियों में रहती हैं। उर्फी ज्यादातर अपने कपड़ों के डिजाइन और बोल्डनेस की वजह से चर्चा बटोरती नजर आती हैं। उर्फी सोशल मीडिया पर काफी एक्टिव हैं। इस बार उर्फी जावेद ने दिवाली के मौके पर फैंस के साथ एक वीडियो शेयर किया है, जिसमें उर्फी जावेद ने बोल्डनेस की सारी हदें पार कर डाली हैं। आज श्री राम का राज तिलक करेंगे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। श्री राम नगरी में है दीपोत्सव, बनेगा विश्व रिकॉर्ड। पूरी अयोध्या राममय हो गई है। दीपोत्सव की अद्भुत छटा बिखर रही है। रामकथा पार्क को राजभवन की तरह सजाया गया है। आज रविवार शाम जब पुष्पक विमान रूपी हेलीकॉप्टर से माता सीता व तीनों भाइयों के साथ भगवान श्री राम उतरेंगे तो मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ राज्यपाल आनंदीबेन पटेल के साथ उनकी अगवानी करेंगे। इसके बाद श्री राम का राज्याभिषेक होगा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी महर्षि वशिष्ठ की भूमिका में उनका राज तिलक कर आरती उतारेंगे। ईडा की फर्जी वेबसाइट बनाकर 50 लोगों से ठगी। एयरपोर्ट फिल्म सिटी के पास आवासीय योजना के नाम पर धोखाधड़ी। नोएडा एयरपोर्ट और फिल्म सिटी के पास घर बनाने का सपना देखने वालों को ठग निशाना बना रहे हैं। ठगों ने यमुना विकास प्राधिकरण की फर्जी वेबसाइट तैयार कर आवासीय योजना के नाम पर लोगों से लाखों रुपए ठग लिए। विसरक कोतवाली पुलिस ने जांच की तो करीब 50 लोगों को ठगने की बात सामने आई है। आप देख रहे हैं Janwani news top 20, sponsored by Shobhit university Meerut.
Shobhit University, empowering nation through education.
Diwali से पहले ही जहरीली धुंध से ढका Delhi का आसमान और बिगड़ सकते हैं हालात, केजरीवाल के बैन पर उठे सवाल। दीपावली से पहले ही राजधानी Delhi में एयर क्वालिटी अत्यंत खराब श्रेणी में पहुंच गई है। रविवार सुबह से ही Delhi समेत आसपास के शहरों में धुंध छाई रही। अक्षरधाम के पास से गुजरने वाले राहगीरों को धुंध के चलते गाड़ियों की रफ्तार धीमी करनी पड़ी। सवाल केजरीवाल पर उठाया जा रहा है कि दिवाली हुई नहीं, पटाखा जला नहीं तो धुंध कैसे छा गई। साल भर अंधेरे में रहने वाले बंकरों पर जले दीप, दस हजार फीट की ऊंचाई पर लगे भारत माता जय के नारे। पूरे देश के साथ भारत पाकिस्तान नियंत्रण रेखा पर भी दिवाली की धूम है। घरों से दूर एलओसी पर तैनात सेना के जवान भी दिवाली मनाने में मस्त हैं। नियंत्रण रेखा पर अंतिम चौकियों में तैनात सेना के जवान भी दीपावली मना रहे हैं।
आगरा lucknow एक्सप्रेस वे पर भीषण हादसा, बस कंटेनर की टक्कर में चार की मौत, बयालीस लोग हुए गंभीर रूप से घायल। उत्तर प्रदेश के इटावा ज़िले में भीषण सड़क हादसा हुआ है। आगरा lucknow एक्सप्रेस वे पर डबल डेकर बस आगे चल रहे कंटेनर से टकरा गई। दर्दनाक हादसे में चार यात्रियों की मौत हो गई, जबकि बयालीस यात्री घायल हुए हैं। घायलों को अस्पताल में भर्ती कराया गया है। मेरठ में यात्रियों के लिए बस अड्डों पर बनी हेल्प डेस्क। बस न मिलने पर कर सकेंगे शिकायत, दिन रात होगा संचालन। दीपावली से भैया दूज तक के त्योहारों के लिए मेरठ रोडवेज़ ने पूरी तैयारी कर ली है। शहर के भैंसाली डिपो और सोहराब गेट सहित अन्य डिपो से प्रत्येक रूट पर बसों के फेरे बढ़ा दिए गए हैं। यात्रियों को परेशानी से बचाने के लिए बस अड्डों पर हेल्प डेस्क बनाई गई है। यदि किसी रूट पर यात्री को बस नहीं मिलती है तो वह यहां शिकायत कर सकते हैं। सोने की चमक से दमका बाज़ार, मेरठ में हुआ 250 करोड़ से अधिक का कारोबार। धनतेरस के पहले दिन बाज़ार में खूब खरीदारी हुई। सर्राफा बाज़ार भी चमक उठा। इलेक्ट्रॉनिक्स आइटम के साथ कार, मोटरसाइकिल, स्कूटी की खरीदारी भी खूब हुई। सुबह से रात तक बाजारों में रौनक छाई रही। शनिवार को रात तक 250 करोड़ का कारोबार हुआ है। सदर आबूलेन, बॉम्बे बाज़ार, सेंट्रल मार्केट में भारी भीड़ उमड़ पड़ी थी। आभूषण चांदी के सिक्कों के साथ लक्ष्मी गणेश जी की भी चांदी के खरीदे गए। देश का सबसे बड़ा दीनी इदारा दारुल उलूम गैर मान्यता प्राप्त, अफसरों ने शासन को भेजी रिपोर्ट। मदरसों के सरकारी सर्वे में देश का सबसे बड़ा दीनी इदारा दारुल उलूम देवबंद गैर मान्यता प्राप्त मिला है, लेकिन यह सोसाइटी एक्ट 1988 के तहत पंजीकृत है। इस संबंध में प्रशासन ने शासन को सर्वे संबंधी रिपोर्ट भेज दी है। आईआरसीटीसी कराएगी चार ज्योतिर्लिंगों के दर्शन, मासिक किस्तों पर भी भुगतान कर सकेंगे यात्री। रेलवे 36 और 24 महीने के समान मासिक किस्त पर चार ज्योतिर्लिंगों के दर्शन कराने जा रहा है। इस यात्रा की योजना Indian railway catering and tourism corporation ने बना ली है। इसके लिए चंडीगढ़ रेलवे स्टेशन से 2 दिसंबर को स्वदेश यात्रा ट्रेन रवाना होगी। जो यात्री टिकट का भुगतान एक साथ नहीं कर सकते, वह हर महीने किस्तों में पैसा दे सकते हैं। ऋषि सुनक लड़ेंगे पीएम पद का चुनाव, कहा सुधारना चाहता हूं ब्रिटेन की इकोनॉमी। ब्रिटेन की कंजर्वेटिव पार्टी के नेता ऋषि सुनक ने एक बार फिर प्रधानमंत्री पद का चुनाव लड़ने की घोषणा की है। उन्होंने कहा कि वह ब्रिटेन की अर्थव्यवस्था को सुधारना चाहते हैं, पार्टी को एकजुट करना चाहते हैं और देश के लिए कुछ कर गुजरना चाहते हैं, इसलिए चुनाव में पीएम बनने के लिए खड़े हैं।
मेरठ में 31 अक्टूबर से होगा निर्वाचक नामावली प्रकाशन। निकाय चुनाव की तैयारियां तेज, 18 नवंबर को फाइनल होगी नामावली। मेरठ में निकाय चुनाव की तैयारियां तेजी से शुरू हो गई हैं। दिवाली बाद जिला प्रशासन निर्वाचक नामावलियों को फाइनल करने के काम में जुटेगा। 31 अक्टूबर से 18 नवंबर तक जिले में निकाय चुनाव के लिए नामावलियों का काम फाइनल हो जाएगा। जिला निर्वाचन अधिकारी डीएम दीपक मीणा ने शनिवार को ही नामावलियों के संबंध में सूचना जारी कर दी है। गांधी परिवार के दो संगठनों के एफसीआरए लाइसेंस रद्द, एक और ट्रस्ट पर भी हो सकती है कार्रवाई। केंद्र सरकार ने बड़ी कार्रवाई करते हुए गांधी परिवार से जुड़े राजीव गांधी फाउंडेशन और राजीव गांधी चैरिटेबल ट्रस्ट के विदेशी योगदान विनिमय अधिनियम एफसीआरए लाइसेंस को रद्द कर दिया है। यह कार्रवाई कानूनों के उल्लंघन के बाद की गई है। बताया गया है कि केंद्र ने यह कदम 2020 में गृह मंत्रालय द्वारा गठित एक अंतर मंत्रालयी समिति की जांच रिपोर्ट सामने आने के बाद उठाया है। आप देख रहे हैं Janwani news top 20, sponsored by Shobhit university Meerut.
Shobhit University, empowering nation through education.